सुरक्षा के मोर्चे पर भारत अगले मैने एक और मुखाम हासिल करने जा रहा है अंत्रिक्ष में युद्धा भ्यास कर भारत चीन को टक्कर देने की तैयारी में है इसके लिए देश ने ट्राइ सर्विस डिफेंस स्पेस एजनसी की शुरुवात भी कर दी है अब भारत अगले मैने पहली बार सिमुलेटेड अंत्रिक्ष युद्ध अभ्यास करने की योजना बना रहा है अंग्रेजी अकबार टाइंस ओफ इंडिया की रिपोर्ट के मताबी की अभ्यास मूल रूप से एक टेबल टॉप वार गेम पर अधारित होगा जिसमें सेना के लोग और वैग्यानिक हिसा लेंगे भारतिय सेना का मानना है कि अंत्रिक्ष में जिस तरीके से सेन प्रतिस्परधा चल रही है उसे देखते हुए आगे की तैयारी जरूरी है जुलाई के अंतिम हफ्ते में होने वाले इस अभ्यास का मुख्यों देश की काउंटर स्पेस शम्ताओं का आखलन करना भी है और इससे हमारी राष्ट्रिय सुरक्षा की तैयारियों का भी पता जरूर चलेगा तो अब अंत्रिक्ष में भी भारत अपने हाथ मजबूत करने की तयारी में है आपको याद होगा इससे पहले भी एक भारत ने एंटी मिसाल डिफेंस सिस्टम का यूज किया था अब भारत ने अंत्रिक्ष में कर दिया है एलान जंग और भूत अविश्वस निया अकल पनी ये वो शब्द हैं जो इस वक्त भारत की स्पीस टेक्नोलोजी पर बिलकुल सकीग बैट रही है क्योंकि दुनिया के बड़े से बड़े देश भी इस बारे में अब तक सूच नहीं सके थे लेकिन भारत अपने इस कल्पना को सांकार करने जा रहा है ऐसा कहा जादा है कि अगला विश्व युद्ध धर्दी पर नहीं अंत्रिक्ष में लड़ा जाएगा इसे देखते हुए दुनिया के कई देशों ने अंत्रिक्ष में सैटलाइट लांच करने का कारिप्रम तीज़ कर दिया है सब ही देश अंत्रिक्ष में अपने ताकत बढ़ाने में जागे हुए है ऐसे में भारत भी किसी से कम नहीं है भारत का एक पास्टर प्लान यकीनन बड़े से बड़े तेशों को हैरान कर देगा आखर कैसे भारत अंतरिक्ष में करेगा युद्धा भ्यास कैसे अंतरिक्ष में होगी जम की तयारी अगरे आधि गंटे तद देखे भारत का मिशन अंतरिक्ष जो हाँ अब इंतजार जो है वो बस कुछे दिनों का है जब भारत की मिसाले अंतरिक्ष में जंग की तयारी करती निज़र आएगी और इसके लिए इस्टोंने बकाइदा तयारियां करती है तयारियां जबरदस्तर ही किसी की गई है इस्टों की ब्लानिंग को देखकर आपकी आखे जो है वो हैराग हो जाएगी फटी की फटी रह जाएगी और ये कोई साधारण इवन नहीं होगा बलकि पूरी दुनिया की जज़र जो है वो भारत के अंतरिक्ष्में होने वाले इस युद्ध भ्यास प्रटी की होगी इसलिए आप भी आखे खूल कर ध्यान से इस खास प्रटी आज अपना नाम अंतरिक्ष महाशक्ति स्पेस वावर के रुपे दर्ज करा दिया भारत बना अंतरिक्ष में दुनिया की चौती महाशक्ति अब दुनिया देखेगी अंतरिक्ष में आग उगलती भारत की मिजाईले भारत की दमिशन अंतरिक्ष से चालाग चीन काम जाएगा अंतरिक्ष में भारत की मिजाईलों से अमेरिका भी हिल जाएगा माइश Greeks टेंगेी भारते अपने अंत्रिक्ष कारेक्व के शर्वार भी Вот सीमित जंसादड्रों के साथ किय थी जब पहली उप्गृकों अंत्रिक्ष में भीजा गया था तब शायद ही किसी ने सोचा होगा कि भारत का अंतरिक्षियान किसी दिन बंगल के लिए जा सकेगा तब शायद ही किसी ने सोचा होगा कि आने वाले कुछ सालों में भारत का चंद्रियान चांद पर पानी की खोच करेगा और अब भारत में बहुत बड़ी चलान लगाई है अब सिर्फ कुछ दिनों का इंतजार है अगले बाहिरे जब अंतरिक्ष में भारत की मिजाइले आग उगलती नज़नाएंगी जब भारत की मिजाइले बेकार होचकी सैटलाइट्स को नश्ट करती नज़नाएंगी जब अंतरिक्ष में भारत जंग की तयारी करेगा तब पूरी दुनिया की नज़र भारत के इस्मिशन पढ़ने की होँगी क्योंकि आधी से ज़्यादा दुनिया अभी से हिरान हो चुकी है कि भारत जैसा मुल्क इतना बड़ा पील का पत्थर कैसी हांसल कर सकता है लेकिन भारत ने ये सब कर दिखाया है भारत अंतरिक्ष में अपनी ताकत का एहसास पूरी दुनिया को गरा चुका है और अपने राश्ट्रे सुरक्षा को और भी मजबूत करने के लिए भारत ने जबर्दस तैयारिया की है इन तस्थिनों को देखे ये सिर्फ मार्च में ही हुआ था याई आप से सिर्फ दो महिने तहले इसमें सैने और वेक्यानिक समधाय से जोड़े लोग हिस्सा लेंगे इसलिये हम इस युद्या बयास को कर रहा है जिससे कि हम उनको संग्रक्षित करने के काम कर सकते हैं उसे संग्रक्षण देने का काम कर सकते हैं.. तुमठा पहले हिभारत ने नंतरिक्ष में एंटी सेटलैट मिसाल का परेक्षन किया था हमारे वैज्ञानिकों ने अंत्रीक्ष में स्पेस में तीन सो किलोमेटर दूर एल ए ओ लो अर्थ आर्बिट में एक लाईव सेटलाइट को मार गिराया है एलियो लो आर्बिट में यह लाईव सेटलाइट जो की एक पूर्वन निर्धारित लक्ष था उसे एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल द्वारा मार गिराया गया है जब प्रधान बंत्री ने देश के नाम संबोधन में खुशकबरी दी थी तब किसी ने सोचा तक नहीं होगा कि भारत इतनी जल्द इतने बड़े पिशन के तैयारियों में लगा हुआ है अब सवाल है कि आखर भारत का स्पेस प्रोग्राम है क्या? कैसे भारत अंतरिक्ष में और मजबूत होगा? इसे समझें अंतरिक्ष में विरोधियों पर नज़र रखने में मदद मिलेगी देश की तीनों सेनाओं का होसला आसमान पर होगा देश के राश्ट्रेय स्तुरक्षा और मजबूत होगी मिजायल के चेतावनी, सटीक टागेट टेकनोलोजी मजबूत होगी अंतरिक्ष में बिलने वाली चिनोतियों से नपटने में मदद मिलेगी अगर कोई कोशिश करे हमारे सेटलाइट टोर डिस्टॉय करने की तो हम भी उसके सेटलाइट को डिस्टॉय करने की स्थेती में हो जब तक आप दूसरे कोई इन फ्लिक्ट नहीं कर सकते हैं तो रहे हैं हो जाता है, तो हैग कोन करता है, तो दुष्मन को इदेश करता है, वो हैग नहीं कर पाए, इसलिए यह उद्धिया ब्यास जोरी है, ऐसा भी है कि अगर आपने एक सैटलाइट छोड़ा और वो सैटलाइट को किसी दिस्ट्राइट कर दिया, तो आपने जिस उद अंतरिक्ष में होने वाला युद्ध्य भ्यास भी लो अर्थ और्बिट में होगा आखर ये होता क्या है इसे भी समझे लो अर्थ और्बिट का मतलब प्रिथी की निचली कक्षा से है धर्ती से 120 से 2000 किलोमेटर के दूरी के बीच का और्बिट है इसमें आने पर कोई भी का है अगर आप इस पेस को कंचोल कर लेते हैं तो आप इस पेस से क्या क्या चीजे कंचोल कर सकते हैं आप चूप मूवमेंट कंचोल कर सकते हैं आप जो मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस है आर्मी हेड़कौटर और जो युद्ध मैसानिक हैं उनके बीच के बादचीत को आप नियुक्त कर सकते हैं आप यह भी नियुक्त कर सकते हैं कि अगर आपको आटम बम भी छोड़ना है तो अंता आपको इसका सहारा लेना पड़ता है आप उसको भी नियुक्त करने काम कर सकते हैं आप कहीं भी किसी को सेटलाइट भी मिसाइल भी मारना चाहते हैं तो उसके भी महतुपुर्ण हो जाता है कि आपके जो जितने भी स्पेस आइसेट्स हैं, वो स्पेस आइसेट्स हैं, बिलकुल अक्षुन रहें, बिलकुल ही बरबाद करने की स्थिती में कभी भी नहीं आपाएं। यानी इसी तरह अगले महीने युद्धभ्यास को भी अंजाम दिया जा सकता है। ये युद्धभ्यास जुलाई की आखरी हफ़ते में हो सकता है। ये भारत की अंतरक्ष में बहुत बड़ी चलांग है। दुनिया के देश आखर इस पर कैसे काम करें अब जरा आप इस रेपोर्ट के जरीए उसे भी समझे है। When it comes to defending America, it is not enough to merely have an American presence in space. We must have American dominance in space. We must have American dominance in space. We must have American dominance in space force. We must have American dominance in space. We must have American dominance in space. We must have American dominance in space. तार्गे को निशाना बनाने के मिशन को अंजाम दिया है और अब इस कड़ी में चौथा मुल्क बन गया है हिंदुस्तान भारत ने आज अपना नाम अंतरिक्ष महाशक्ती स्पेस पावर की रूप में दर्ज करा दिया है भारत की सबसे खास बात यह है कि भारत अंतरिक्ष से जुड़े अपने मिशन में सबसे कम पैसे खर्च करता है यानि कम पैसों में भारत बड़े से बड़े मिशन को अंजाम दे दिता है यह खुद प्रधान बंत्री पोधी कह चुके हैं Even today, our program stands out at the most cost effective in the world The story of our Mars mission costing less than the Hollywood movie Gravity मैंने सुना है कि Hollywood movie जो gravity movie बनी है उसमें जो खर्चाया है उससे भी हमारे Mars mission का खर्चा कम है यह अपने आप में यह अपने आप में बहुत बटी बात है लेकिन आप अपने आपको सुरक्षित रखने के सारे काम तो कर सकते हैं इससे सिर्फ इतना ही होगा कि आप अपने आपका अपना बचाव चीन से कर सकते हैं हाँ, दुनिया को दिखाने के लिए आप कह सकते हैं कि आपने अपनी सुरक्षा को बिलको लक्षन बना ली और अब भारत अंतरिक्ष में युद्ध भ्यास करने के लिए दयार है जाहिर है दुनिया के कई देश इस पर अइतरास करेंगे, इस पर सवाल उठाएंगे लेकिन हिंदुस्तान ने कभी इसकी परवाह नहीं की देश की सुरक्षा से कोई समझोता नहीं किया, कभी भी प्रतिवंधों की परवाह नहीं की और आगे भी भारत इस तरह के अब्मेशन को अंजाम देता रहेगा पिर रपोर्ट, टीवीनाइम भरपश